अंपायर का क्रिकेट के मैदान में क्या रोल होता है ये तो आप सब बहुत अच्छे से जानते है मैदान में इनकी उंगली उपर उठी और करोडों लोगों के आसू शुरू होगे इनको भी अपने मेच के मोटी रकम मिलती है ये वो है जो हर एक बॉल पर बारीकी से अपनी गड़ाये रखते है जितना मेहनत का काम गेंद बाज और बल्ले बाजों का होता है उतना ही इनका भी होता है आज अपने इस आर्टिकल में हम आपको कुछ ऐसे अंपायर के बारे में बता रहे है जिसकी सालरी सुनकर आप हैरान हो जाएंगे मारेस ये साउथ अफरीकी अंपायर है इन्होंने अब तक 30 टेस्ट 62 वन डे और 20 टी डट मैचों में अंपायरिंग है क्रिकेट से लगाव रखने वाला हर एक व्यक्ती इनको जानता है आपको बता दे कि इनकी सालाना तंगवा है 22,75,000 रुपे इसके अलावा इनको 1,95,000 रुपे टेस्ट फीज भी मिलती है निगेल इंग्लेंड अंपायर निगेल अब तक 29 टेस्ट 93 वन डे और 24 टी डट मैचों में अंपायरिंग कर चुगे है इनको 29,25,000 रुपे सालानी सालरी मिलती है इन्होंने 2005 से अंपायरिंग की शुरुआत की थी कुमार धर्म सेना 2009 से अंपायरिंग कर रहे कुमार धर्म सेना सालाना सालरी है 22,75,000 रुपे इन्होंने अब तक 65 वन डे तीस टेस्ट और 17 टी डट मैचों में अंपायरिंग की है इनका नाम अमीर अंपायरों में शुमार है बिल्ली बाउडेन क्रिकेट इतिहास के सबसे स्टाइलिश अंपायर अब तक 185 वन डे 84 टेस्ट मैच और एकस टी डट मैचों में अंपायरिंग कर चुगे है बिल्ली बाउडेन की सालाना सालरी 29,25,000 रुपे है इसके अलावा इनकी टेस्ट मैच की फीस 1,95,000 टी बिस की 65,000 रुपे और वन डे की 1,43,000 रुपे है ब्रूस ब्रूस की सालाना तन वह 22,75,000 रुपे है इसके साथ ही टेस्ट मैच फीस 1,95,000 और वन डे की 1,43,000 है वहीं एक टी डट मैच में अंपायरिंग करने के वेख 65,000 रुपे लेते हैं